हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आपका नए सब्जेक्ट में SMCF। ठीक है, इस वीडियो में हम सब्जेक्ट को मैं आपको इंट्रोड्यूस करूंगा कि ये सब्जेक्ट में आप क्या पढ़ने वाले हो। ठीक है, ओवरऑल आपका सिलेबस कितना है, क्या मार्किंग है और पेपर पैटर्न या जो एक सैम्पल पेपर इंस्टीट्यूट ने आपको दिया हुआ है उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। ठीक है, हम कैसे इस सब्जेक्ट को पढ़ेंगे, ठीक है, क्या फ्लो हमारा रहेगा, हमारी क्या अप्रोच होगी, ठीक है, कैसे हम इस सब्जेक्ट को पढ़ेंगे और पेपर पैटर्न को भी डिस्कस करेंगे। ठीक है, आपको इस सब्जेक्ट में क्या चैलेंज होगा वो भी मैं आपको बताऊंगा, क्या चीज़ें ईजी हैं, थोड़ा बहुत CS EXECUTIVE से भी मैं चीज़ें कंपेयर करूंगा। ठीक है, तो ओवरऑल हम इस सब्जेक्ट के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं इस पार्ट में, और फिर नेक्स्ट पार्ट से मैं अपना वीडियो लेक्चर जो है, सब जो टॉपिक हम स्टार्ट करने वाले हैं वो नेक्स्ट पार्ट से स्टार्ट करेंगे। ठीक है, तो अच्छे से सारी चीज़ें सुन लेना, क्योंकि ये सब्जेक्ट के बारे में जो भी आप सोचोगे, जो नज़रिया बनाओगे, वो इस पार्ट से आपका बनेगा। ठीक है, चलो, तो जैसे कि आप जानते ही हो कि इसमें दो पार्ट्स हैं, strategic management and corporate finance. Strategic management आपको पता ही होगा कि CS EXECUTIVE में ये पहले था और वहां से हटा के अब ये फाइनल में प्रोफेशनल में डाला गया है। ठीक है, पहले मतलब प्रोफेशनल में स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट पहले था नहीं। ठीक है, पहली बार एग्जीक्यूटिव से हटा के ये प्रोफेशनल में लाया गया है। ठीक है, और सिलेबस ऑलमोस्ट सिमिलर है। ठीक है, सबसे बड़ा डिफरेंस क्या है कि एग्जीक्यूटिव में जो भी बच्चे इससे पढ़ चुके होंगे उन्होंने वो एमसीक्यू पैटर्न के लिए पढ़ा होगा, और अब यहाँ पे आपका पेपर रिटन पेपर है। काफ़ी बच्चों को ये फ़र्क, ये डिफरेंस महसूस नहीं होगा, बट जब आप पढ़ोगे आगे चल के और इवन आप मेरा भी पढ़ाने का तरीका देखोगे, काफ़ी थोड़ा चेंज हो जाएगा, क्योंकि जब आप एमसीक्यू ले, एमसीक्यू के लिए पढ़ते हो तो बहुत अलग नज़रिया होता है, वर्ड टू वर्ड बिल्कुल एक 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 लाइन, एक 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 चीज़, सब बहुत माइन्यूट स्टडी हो जाती है। बट जब आप रिटन पेपर्स पढ़ते हो तो वो, वो माइन्यूट इतना जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, आपको ओवरऑल लेवल पे ज़्यादा ध्यान देना पड़ता है, आपको कंसेप्ट पे ज़्यादा ध्यान देना पड़ता है, कंसेप्ट क्या कहता है, कंसेप्ट का क्या क्रक्स है, उस पर आपको ज़्यादा फोकस करना होता है, और एक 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 लाइन बहुत ज़्यादा आपको बॉदर नहीं करती है। ठीक है, तो तरीका भी थोड़ा सा बदलेगा। ठीक है, और कॉर्पोरेट फाइनेंस जो है ये भी मतलब थोड़ा सा जैसा है वैसा ही था, थोड़ा सा बस इसमें से सिलेबस कम कर दिया गया है, क्योंकि पहले कॉर्पोरेट फाइनेंस पहले पूरा हंड्रेड मार्क्स का हुआ करता था, बहुत ज़्यादा टॉपिक्स उसमें होते थे, और अब इसकी मार्किंग जो है वो कैसी है देखो, आपका एसएम है फोर्टी मार्क्स का, ठीक है। एसएम है आपका 40 मार्क्स का और कॉर्पोरेट फाइनेंस है आपका 60 मार्क्स का, ठीक है। 40-60 का रेशो है, ठीक है। और इनका जो पेपर है वो भी प्रॉपर स्प्लिट किया रहेगा, 40 मार्क्स का पेपर एसएम का अलग रहेगा और कॉर्पोरेट फाइनेंस का 60 मार्क्स का पेपर अलग रहेगा, ठीक है। अब अगर आप देखोगे स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट को तो ऑलमोस्ट टॉपिक्स पूरे सिमिलर हैं, ठीक है। जो आपने CS EXECUTIVE में शायद काफी बच्चे एग्जीक्यूटिव ओल्ड के हैं तो ये सब फैमिलियर होंगे, ठीक है, सब सेम है। पर यहाँ अब मैं कह रहा हूँ बहुत तरीका बदलेगा और जब आप पेपर पैटर्न देखोगे तो वहां पे भी आपको समझ में आ जाएगा कि यार ये इतना भी इजी नहीं रहने वाला है, ठीक है। एमसीक्यू भी इजी नहीं रहता है, मैं कह रहा हूं, बस तरीका अलग अलग है। एमसीक्यू की अपनी ट्रिकीनेस होती है और रिटन पेपर्स की अपनी ट्रिकीनेस होती है, ठीक है। तो यस, ये थोड़ा इजी जाएगा क्योंकि आप सब चीजों से फैमिलियर हो, लेकिन आपके ऊपर पहले वर्ड टू वर्ड हर चीज लिखने का प्रेशर नहीं था, अब वो प्रेशर आपको महसूस होगा कि आपको सब लिखना है। ये जो एक एसएम की लैंग्वेज होती है वो आपको लिखनी पड़ेगी, आप कुछ भी अपने मन से नहीं लिख सकते, समझ रहे हो। एसएम की एक जो एक टिपिकल लैंग्वेज होती है उसकी जो एक अलग अपनी वोकेबुलरी है वो आपको अब धीरे धीरे याद करनी पड़ेगी। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आपको सब रट के पूरा वैसे के वैसे वहां छाप के आना पड़ेगा, ऐसा मैं नहीं कह रहा हूं, but you have to adapt yourself because ये लॉ नहीं है, you can not use your law language here. इसकी लैंग्वेज अपनी अलग होती है, इसके वर्ड्स, इसकी वोकेबुलरी अपनी होती है। तो वो मैं कह रहा हूं वो थोड़ा एक नई चीज है जो आपको करनी पड़ेगी, जो आपने CS EXECUTIVE में शायद नहीं की होगी। और जो NEW SYLLABUS EXECUTIVE से आएंगे बच्चे उनको तो पूरा नया सब्जेक्ट है, आए ख्याल में। तो मैं ओवरऑल लेवल पे पढ़ाऊंगा, मैं ये सोच के पढ़ाऊंगा कि आप पहले नहीं पढ़े हुए हो, ठीक है, क्योंकि मेरी ऑडियंस जो है वो मिक्स्ड रहेगी हमेशा, कुछ ओल्ड के होंगे कुछ न्यू के बच्चे आएंगे, ठीक है। तो मैं जीरो के हिसाब से ही पढ़ाऊंगा, मैं हमेशा ये अज्यूम नहीं करूंगा कि ये तो आप पहले पढ़ चुके हो, चलो ये आपको आता होगा या आपने सुना होगा या आपने पढ़ा होगा, ठीक है, ये सब मैं नहीं करूंगा। मैं हर चीज़ बेसिक से ही पढ़ाऊंगा। और काफ़ी लोग एग्जीक्यूटिव पास किए हुए बहुत टाइम भी हो गया है, बहुत टाइम गैप भी आ गया है उनको, काफ़ी चीज़ें वो भूल भी गए होंगे, ठीक है। तो मैं ओवरऑल ही पढ़ाऊंगा, जहां जहां जो जो एग्जाम्पल्स बेसिक्स बताने की जरूरत पड़ी मैं सब बताते रहूंगा, आए ख्याल में, क्योंकि CS EXECUTIVE NEW SYLLABUS के भी कुछ बच्चे होंगे जिन्होंने एसएम बिल्कुल भी नहीं पढ़ा है, ठीक है। तो समझ लेना कि मैं कोई भी चीज़ अगर ज़्यादा बता रहा हूँ तो क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि सिर्फ आप अकेले स्टूडेंट नहीं हो, और भी स्टूडेंट्स हैं, काफ़ी अलग-अलग जगहों से भी आते हैं लोग, साइंस वाले भी होते हैं जिन्होंने एसएम पढ़ा ही नहीं है, ठीक है। क्लियर है क्या?
तो ये आपका पूरा एसएम है, ठीक है। Introduction to SM, internal external environment, business policy and formulation of functional strategy, strategic analysis planning, competitive positioning, नाम चेंज कर दिया वो वही है, ये है स्ट्रैटेजिक इंप्लीमेंटेशन जो आपका चैप्टर था ये वही है, उसको रीनेम करके कॉम्पिटिटिव पोजीशन नाम दे दिया गया है। और कुछ जो लास्ट चैप्टर के कुछ टॉपिक्स थे वो उन्होंने इस टॉपिक में डाल दिए हैं, जैसे आप देखोगे, अच्छा हाँ, इसमें एंडिंग एंडिंग में कुछ टॉपिक्स हैं, इसमें इंडेक्स में नहीं दिए पर वो हैं, ठीक है। और फिर आपका लास्ट चैप्टर जो रहता है एनालाइजिंग स्ट्रेटेजिक एज, ठीक है, और वो एज के जो कुछ टॉपिक्स थे वो उन्होंने कॉम्पिटिटिव पोजीशनिंग में डाल दिए हैं, ठीक है। यहां वो दिख नहीं रहे, इंडेक्स में आपको दिख जाएंगे, ठीक है। ये देखो, ये वाले जो कुछ टॉपिक्स थे अगर आपको याद होगा, एआई, फिनटेक, ब्लॉकचेन, ठीक है, ये सारे जो टॉपिक्स थे ये स्ट्रैटेजिक एज वाले चैप्टर में थे, पर ये इन्होंने कॉम्पिटिटिव पोजीशनिंग में डाल रखे हैं और कुछ ज़्यादा चेंज नहीं है, ठीक है। और इसमें सिर्फ टिपिकल जो टॉपिक्स है पहले, बेंचमार्किंग, ये वो, टीक्यूएम, सिक्स सिग्मा, ठीक है, बीपीआर, बस उतने ही टॉपिक है। क्लियर है? तो ये आपका एसएम है, ठीक है, जो हम बाद में स्टार्ट करेंगे, ग्रेजुअली मैं धीरे धीरे स्टार्ट करूंगा, ठीक है। छह चैप्टर्स हैं एसएम के और 40 मार्क्स हैं, छह चैप्टर 40 मार्क्स, ठीक है। और कॉर्पोरेट फाइनेंस पे आते हैं, 12 चैप्टर्स हैं और 60 मार्क्स हैं। तो आप उस रेशो प्रपोर्शन से देखोगे तो कॉर्पोरेट फाइनेंस के मार्किंग कम है, नंबर ऑफ चैप्टर्स ज़्यादा है, कवरेज थोड़ा ज़्यादा है, ठीक है, ठीक है। और अब आते हैं कि कॉर्पोरेट फाइनेंस में क्या है, ठीक है, ध्यान दो, या पहले हम एसएम को ही थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। एसएम का पेपर पैटर्न काफ़ी इंटरेस्टिंग है, मैं आपको एक बार दिखा देना चाहता हूँ, ठीक है। इसके लास्ट में दिया हुआ है, ये देखो सैंपल पेपर है, ठीक है, सेल्फ स्टडी के लिए बनाया गया है, आपको सॉल्व करके भेजने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, क्लैरिफिकेशन दिया हुआ है। तो इस तरह से देखो आपका पार्ट वन अलग रहेगा 40 मार्क्स का एसएम का। अब अगर आप देखोगे, बहुत बढ़िया देख के ही एकदम लगा कि नहीं यार ये प्रोफेशनल लेवल का इन्होंने रखा है। तो पहला ही क्वेश्चन आपको आएगा case study. I am expecting कि सिमिलर पैटर्न होगा, एग्जैक्ट सेम नहीं बट सिमिलर भी रहा, मतलब वो एसएम में केस स्टडी पूछ सकते हैं, मतलब आपको उसकी भी तैयारी करनी पड़ेगी, ठीक है। वो भी हम देखेंगे कैसे होता है क्या होता है। और नेट से मतलब गूगल से और मैं सर्च करूंगा, अदर कोर्सेज में एसएम की जो केस स्टडीज होती हैं वो मैं कोशिश करूंगा और आपको कवर कराने की, ठीक है।
जब हम पढ़ेंगे सिलेबस, उसमें केस स्टडीज, उसमें भी केस स्टडीज हैं, अलग अलग कंपनीज के बारे में दिया गया है, तो वो केस स्टडीज भी हम पढ़ने ही वाले हैं। बट ये थोड़ा अब वो उसी में से आएंगी या अलग आएंगी बोल नहीं सकते। जो जो आप केस स्टडीज पढ़ोगे, भर भर के केस स्टडीज हैं। आपको एग्जीक्यूटिव में भी थी, एग्जीक्यूटिव में आपने नहीं पढ़ी होंगी। मैं भी रिकमेंड नहीं करता था कि एग्जीक्यूटिव में इतनी कॉम्प्लेक्स और इतनी ज़्यादा केस स्टडीज आप पढ़ोगे भी तो याद कैसे रखोगे, क्योंकि एमसीक्यू पैटर्न था ना। अब एमसीक्यू पैटर्न नहीं है, तो अब आपको सारे केस स्टडीज भी पढ़ने, केस स्टडीज पे भी फोकस करना है, केस स्टडीज को भी बहुत अच्छे से समझना है, कंपनी के बारे में भी समझना होगा और बहुत मजा आएगा, मैं बता रहा हूं। बस आप एग्जाम प्रेशर मत लेना, जब आप पढ़ रहे हो आप अंडरस्टैंडिंग के लिए पढ़ो, आप कंसेप्ट के लिए पढ़ो, आपको बहुत मजा आएगा। अदर सब्जेक्ट से चीजों को कनेक्ट करो, ओवरऑल पर्सपेक्टिव देखो, आपको बहुत अच्छा लगेगा। आए ख्याल में? तो हम केस स्टडीज भी काफी पढ़ेंगे और मैं इस टाइप की कुछ out of the box case studies भी ढूंढूंगा और अगर मुझे मिल गई तो मैं वो भी आपको कवर कराऊंगा, ठीक है। तो आप देख सकते हो कि 5 मार्क्स ईच, 1 2 3 4, मतलब 20 मार्क का तो सिर्फ केस स्टडी है और कंपलसरी है। सोच के देखो, आप एसएम को हलवा सोच रहे हो और <laughs> पहला ही क्वेश्चन आएगा केस स्टडी 20 मार्क की, जो डायरेक्टली इस बुक से होगा नहीं होगा वो भी बोल नहीं सकते, मतलब वो बाहर का भी आ सकता है। मतलब आपको वहां दिमाग अप्लाई करना है, वहां आपको अपनी लैंग्वेज दिखानी है, वहां आपको चीजों को कनेक्ट करना है, वहां आपको एक सिचुएशन में आप क्या करोगे वो आपको बताना है। सीधे पैराग्राफ से देख देख के लिखने वाले क्वेश्चन नहीं होते हैं, काफी बार आपको अपना दिमाग लगाना होता है, तो वो चैलेंजिंग होने वाला है, ठीक है। आपको मतलब आपकी क्लैरिटी वहां पे यूज करनी पड़ेगी, कंसेप्चुअल क्लैरिटी बहुत ज्यादा आपको काम में आएगी, ठीक है। तो इसीलिए कह रहा हूं एसएम को लाइटली बिल्कुल भी मत लेना, ठीक है। 20 मार्क का पहला पहला क्वेश्चन सीधे केस स्टडी डाल दिया है, ठीक है। और फिर 20 मार्क के लिए दो हैं क्वेश्चंस, ठीक है, 5 5 10, 5 5 10, मतलब इस पूरे एसएम में ऑप्शन है ही नहीं, कोई एक्स्ट्रा क्वेश्चन नहीं है, ठीक है। केस स्टडी सीधे क्वेश्चन नंबर 1 20 मार्क, क्वेश्चन नंबर 2 10, क्वेश्चन नंबर 3 10, 40 मार्क खत्म, कोई ऑप्शन नहीं है। इसीलिए कह रहा हूं एसएम थोड़ा सा आपको चैलेंजिंग जाएगा, ठीक है। क्लियर है क्या? अब अगर आप देखोगे तो यहां पे भी आप देखोगे ना, कुछ कुछ तो डायरेक्ट क्वेश्चंस हैं, कुछ कुछ थोड़े देखो अलग ही हैं, अलग ही क्वेश्चन है। Two firms X and Y belonging to FMCG sector are have they are identical except the growth rate and market share, ठीक है, वो स्ट्रैटेजी से रिलेटेड है because of the location. और ये भी देखो चैलेंज है, सिचुएशन पढ़ के आपको स्ट्रैटेजी कौन सी यूज होगी, अप्लाई होगी, वो भी आपको सोचना पड़ेगा। मतलब सोचो कितना मतलब ये ट्रिकी होने वाला है, ठीक है।
Firm X has high market share and high growth rate and firm Y has a high market share but a low growth rate. ठीक है, एक सिचुएशन, एक वो बीसीजी मैट्रिक्स के रिलेटेड है, आपको मैट्रिक्स समझनी है कि ये कौन सी सिचुएशन अप्लाई होती है और फिर आपको उस केस में क्या स्ट्रेटेजी होती है, कहाँ आपको फोकस करना चाहिए, क्या करना चाहिए एज अ कंपनी, वो आपको पूछा जाएगा। You need to identify the category. ठीक है, सिचुएशन देके वो स्ट्रेटेजी के अंदर आप कहाँ फिट होते हो वो आपको बत-, बताना है। To which they belong referring to the BCG matrix. चलो अच्छा है, मैट्रिक्स का नाम तो दे दिया है। ठीक है, तो बीसीजी मैट्रिक्स में आप कहाँ फिट होते हो वो आपको बताना है, कैटेगरी बताना है, and advise them the right strategy as to remain competitive in the market. ठीक है, मतलब सिंपल क्वेश्चन नहीं है। देखो ये क्वेश्चन क्या है, अप्लाइड क्वेश्चन है। तो अप्लाइड क्वेश्चन सबको इजी नहीं लगते हैं, काफी लोग ऐसे देख के डर जाते हैं, पढ़ने के बाद उनको उतना क्लिक नहीं होता कि करना क्या होता है। ठीक है, तो बहुत अलग-अलग चैलेंजेस होते हैं जो स्टूडेंट फेस करता है। ठीक है, तो एसएम, ठीक है, टफ रहेगा। आगे बढ़ते हैं, तो हम एसएम ग्रेजुअली स्टार्ट करेंगे साइड बाय साइड। अब आते हैं फाइनेंस पे। ठीक है, कॉर्पोरेट फाइनेंस में आप क्या पढ़ने वाले हो, क्या-क्या चीज़ें थोड़ा सा एग्जीक्यूटिव में आप पढ़ चुके हो, क्या नई चीज़ें आप पढ़ने वाले हो। ठीक है, तो पूरा डिस्कशन करते हैं। देखो ये है आपका सिलेबस। ठीक है, सबसे पहला है बेसिक कि फाइनेंस के फंडिंग के क्या सोर्सेज होते हैं, ओवरऑल लेवल पे दिए हैं, प्रॉपर ऐसा स्ट्रक्चर्ड वे में नहीं दिए हैं, रैंडमली बस धड़ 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 सब दे दिया है। तो सारे कंसेप्ट आपको पढ़ने हैं। इसमें से आई थिंक 30-40% एग्जीक्यूटिव का ही है। ठीक है, आप देख सकते हो equity share, preference share, venture capital, debentures, bonds, angel funds. ठीक है, काफ़ी चीज़ें आप ये पढ़ चुके हो, पर काफ़ी चीज़ें ऐसी भी हैं जो बहुत ही नई हैं, फ्रेश हैं, जो आपने नहीं पढ़ी हैं, जैसे कि सिक्योरिटाइजेशन। ठीक है, मैं इंडेक्स बता देता हूँ, वो ज़्यादा डिटेल रहेगा। ठीक है, जैसे चैप्टर 7 से स्टार्ट होगा तो आप देख सकते हो, देखो शेयर कैपिटल पढ़ चुके हो, equity share capital, differential rights, preference shares, voting rights, preference shares capital, types of issue, debenture, ठीक है, डिबेंचर के पूरे फीचर्स, ये सब आप पढ़ चुके हो। म्यूनिसिपल बॉन्ड्स भी आप पढ़ चुके हो। ठीक है, venture capital, types of AIF, काफ़ी चीज़ें आप ऑलरेडी एग्जीक्यूटिव में थोड़ा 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 पढ़ चुके हो और इंट्रोडक्शन में भी उतना ही दिया है। तो काफ़ी चीज़ें इंट्रोडक्शन वाली एग्जीक्यूटिव लेवल की है, पर काफ़ी फ्रेश चीज़ें भी हैं, जैसे आप पढ़ोगे early stage financing, venture capital में ही later stage financing, angel investors, फिर आपका आएगा आर ई आई टी, ये भी आप थोड़ा बहुत पढ़ चुके हो। Letter of credit, bank guarantee, foreign funding, euro issue, deposit receipts scheme, ठीक है, ये सब नया है। F C C B, F C B, E C B, F D I, ठीक है, F P I, सिक्योरिटाइजेशन, ये पूरा आप फ्रेश पढ़ोगे जो आपने पहले नहीं पढ़ा है। सिक्योरिटाइजेशन भी काफ़ी डिटेल में दिया है। सिक्योरिटाइज्ड डेट इंस्ट्रूमेंट भी आपने नहीं पढ़ा होगा, वो आप पढ़ोगे। सिक्योरिटी रिसीट्स भी आपने बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं पढ़ा है, वो भी काफ़ी चीज़ें इसके बारे में दी हुई हैं, वो हम पढ़ेंगे फ्रेश। फिर loan against securities and loans against property, ठीक है। तो थर्टी फोर्टी परसेंट आपको थोड़ा सा कंफर्ट रहेगा कि हाँ थोड़ा थोड़ा आपको पता है, पर फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा चीज़ें ऐसी आएंगी जो फ्रेश हैं, नई हैं, तो हम पूरा अच्छे से डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। फिर आपका देखोगे अगर आप तो पूरा आपका आईसीडीआर है, raising of funds from equity and procedural aspect. पहले एक टॉपिक रहा करता था डॉक्यूमेंटेशन, तो वो डॉक्यूमेंटेशन इन्होंने क्लब कर दिया है, स्प्लिट करके अलग-अलग जगह क्लब कर दिया है। डॉक्यूमेंटेशन बेसिकली प्रोसीजर बताता है कि अगर आपको आईपीओ करना है तो आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट सबमिट करने होते हैं अलग-अलग रेगुलेटर्स के पास, जो कि बहुत इंटरेस्टिंग है और रियल लाइफ में आपको यही करना है। तो पूरा एक चैप्टर होता था और सारे इश्यूज का एक जगह कंबाइंड डॉक्यूमेंटेशन दिया गया था आए ख्याल में, तो इसीलिए मैं लास्ट में पढ़ाता था और वहां सिलेबस में भी लास्ट में ही रहता था। अब उन्होंने उसको स्प्लिट कर दिया है कि चलो इक्विटी का है तो इक्विटी के साथ पढ़ो, डेट का है तो डेट के साथ पढ़ो, जो रिस्पेक्टिव इशू है उसी के साथ पढ़ लो कि क्या डॉक्यूमेंटेशन पूरा रिक्वायर्ड है, जो कि देखो बहुत अच्छी बात है क्योंकि आप पूरा लॉ वहीं पढ़ रहे हो, लॉ के बाद तुरंत वहीं डॉक्यूमेंटेशन पढ़ लोगे तो कनेक्ट करेगा, लॉजिकली आपको समझ में आएगा और आपको याद भी रहेगा, ठीक है। तो आईसीडीआर प्लस डॉक्यूमेंटेशन ये पूरा आपका चैप्टर है। आईसीडीआर उतना डिटेल में आपको नहीं दिया गया है, आईसीडीआर उतना डिटेल में नहीं है, ठीक ठाक कवरेज है, ठीक है। आईसीडीआर का बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं है और साथ साथ में आपको डॉक्यूमेंटेशन डाल दी गई है, ठीक है। चलो, तो ये आप सब पढ़ोगे, डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड, डॉक्यूमेंटेशन, ठीक है, सब हर जगह आप डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड भी पढ़ोगे। और फिर जो एक नया टॉपिक ऐड हुआ था सोशल स्टॉक एक्सचेंज, वो भी इसके अंदर है, ठीक है। तो आईसीडीआर पूरा आपका सिमिलर रहेगा। फिर पूरा जो नया कंसेप्ट आप पढ़ोगे, डिटेल में पढ़ोगे, वो है आरईआईटी एंड आईएनवीआईटी, ठीक है। ये आपने नहीं पढ़ा है, बहुत ही इंट्रो लेवल पे एक पैराग्राफ सिर्फ आपने पढ़ा होगा, हम इसमें पूरा पढ़ेंगे, बहुत ही आउट ऑफ बॉक्स है और बहुत अच्छे से हम पढ़ेंगे। रियल लाइफ में कितने आरईआईटी हैं, कितने आईएनवीआईटी हैं, कैसे परफॉर्म कर रहे हैं, सब मैं आपको वो भी बताऊंगा, ठीक है। तो ये दो बहुत ही बढ़िया फ्रेश टॉपिक्स आप पढ़ने वाले हो। फिर हम पढ़ेंगे प्राइवेट फंडिंग, ठीक है। प्राइवेटली आप जो पैसा रेस करते हो, आप काफ़ी फैमिलियर हो इससे। एआईएफ बेसिकली आप इनसे पढ़ेंगे, लेकिन बहुत डिटेल में आएगा। एआईएफ की पूरे कैटेगरीज, उसके पूरे रूल्स, ठीक है। फिर उसके अंदर जो पूरे एंजल फंड्स का पूरा पार्ट आता है, स्पेशल सिचुएशन फंड्स का पार्ट आता है, सब बहुत डिटेल में है। फिर उसी में आपका प्राइवेट इक्विटी का पार्ट आएगा, ठीक है, और डॉक्यूमेंटेशन। तो ये भी काफ़ी नया है, काफ़ी डिटेल में है। फिर आएगा नॉन फंड बेस्ड, ठीक है, नॉन फंड में पहला आता है बोनस इशू, ठीक है, थोड़ा बहुत आप पढ़ चुके होंगे, थोड़ा बहुत आप एक्स्ट्रा भी पढ़ोगे क्योंकि इसमें सारे कनेक्टेड लॉ दिए रहेंगे, आईसीडीआर, एलओडीआर, ठीक है, तो सब दिया रहेगा। और फिर आपका जो इसॉप का पार्ट आता है, ठीक है, शेयर बेस्ड पेमेंट का पार्ट आता है, वो पूरा इसमें दिया हुआ है, ठीक है। S B E B S E regulations जो है वो पूरा इसमें डिटेल में आपको दिया गया है, ठीक है, वो भी नॉन फंड बेस में आता है, ठीक है। तो सारे स्कीम्स पूरा पूरा चैप्टर इसमें है। और फिर स्वेट इक्विटी जो रिसेंटली ऐड हुआ था, ठीक है, तो ये आप पढ़ चुके हो ऑलरेडी, रिपीट आएगा। फिर है जो नया टॉपिक है, फ्रेश टॉपिक है, आईएफएससी, ठीक है, ये CS EXECUTIVE ओल्ड सिलेबस के बच्चों को बिल्कुल जानकारी नहीं है, उनके लिए पूरा फ्रेश है। लेकिन जो CS EXECUTIVE NEW SYLLABUS से आ रहे हैं उनके सिलेबस में ऑलरेडी है, ठीक है। आईएफएससीए का इंट्रोडक्शन पूरा CS EXECUTIVE NEW SYLLABUS में है, ये उसके और आगे का है, ठीक है। तो ये पूरा फंड रेजिंग कैसे होगा, क्या होगा, लिस्टिंग, सब पूरा आईएफएससीए का full detail full fledge topic है और पूरा नया है, ठीक है, और सब लेटेस्ट है, जो भी चल रहा है सब लेटेस्ट वो टॉपिक ऐड हुआ है, जो कि बहुत अच्छी बात है, ठीक है। फिर डेट चालू होगा, फुल डेट है, ए टू जेड आपको सब डाल दिया गया है एक ही चैप्टर के अंदर। तो डेट में पहले हम देखेंगे fund based, Indian fund based, ठीक है, इंडियन फंड बेस्ड जो भी नॉर्मल डेट आप रेज करते हो फंड बेस्ड वाली, ठीक है, और फिर नॉन फंड बेस्ड, ठीक है, एलसीबीजी सब नया है, ठीक है, मैक्सिमम चीज़ें नई है, आपने नहीं पढ़ी है, ठीक है। फिर ये भी पूरा आपने कभी नहीं पढ़ा है, फॉरेन फंडिंग, उसको भी स्प्लिट किया एक दो टॉपिक्स में। तो पहला टॉपिक उन्होंने रखा है इंस्टीट्यूशंस, कि कौन से इंस्टीट्यूशंस हैं जिनसे आप फॉरेन फंडिंग कर सकते हो। फिर फॉरेन फंडिंग के इंस्ट्रूमेंट्स, लॉ एंड प्रोसीजर्स, उसको अलग रखा है। पहले कंबाइन होके ये एक ही टॉपिक था, अभी उन्होंने स्प्लिट कर दिया है। तो फॉरेन फंडिंग ऑल टुगेदर पूरा नया सब टॉपिक आप पढ़ने वाले हो। फिर इंटरमीडियरीज पता नहीं क्यों ऐसे आखिरी में डाल दिया है, जबकि ये ऊपर डालना चाहिए था, ठीक है। ये भी आप काफ़ी पढ़ चुके हो, पर इसमें आई थिंक दो या तीन ही जो मेजर जो होते हैं इंटरमीडियरीज उनके बारे में बातचीत की है। एक है इन्वेस्टमेंट एडवाइजर, एक है आपका पोर्टफोलियो मैनेजर और एक है मर्चेंट बैंकर, ठीक है। तीन इंटरमीडियरीज के बारे में डिटेल रेगुलेशन इसके अंदर आने वाली है, ठीक है। तो ये भी हम कोशिश करेंगे कि इंट्रोडक्शन के साथ पहले ही पढ़ लें, क्योंकि इंटरमीडियरीज का रेफरेंस हर जगह आएगा ना, तो वो इंटरमीडियरी क्या करता है, उसका पूरा जो बिजनेस का जो तौर तरीका है, मर्चेंट बैंकर करता क्या है, पोर्टफोलियो मैनेजर करता क्या है, ये आपको अगर पता ही नहीं होगा तो जब उसका रेफरेंस आएगा तो आपको मजा नहीं आएगा। तो हम ये कोशिश करेंगे कि पहले ही पढ़ लें। और फिर एक आउट ऑफ द बॉक्स अलग से प्रोजेक्ट इवैल्यूएशन दिया हुआ है, ठीक है, कि प्रोजेक्ट को कैसे इवैल्यूएट करते हैं, ठीक है। एफएम का पार्ट है, थोड़ा लॉ नहीं है, ये प्योर एफएम है, एफएम एसएम मिला के है, ठीक है। तो ये हम अलग से ही पढ़ेंगे।
तो प्रोजेक्ट इवैल्यूएशन पूरा हम पढ़ेंगे। इसमें मल्टीपल चीज़ें कनेक्ट होती हैं, इसमें फाइनेंस भी आएगा, इसमें स्ट्रैटेजिक भी आएगा, इसमें लॉ भी आएगा, ठीक है। हर एक प्रोजेक्ट को हर डायमेंशन से कैसे स्टडी करते हैं, कैसे इवैल्यूएट करते हैं, वो बहुत अच्छा इसमें नजरिया दिया हुआ है, ठीक है। तो ये आपका ओवरऑल सिलेबस है कॉर्पोरेट फाइनेंस का, ठीक है। तो फ्लो मैं थोड़ा सा चेंज करूंगा, मेरे हिसाब से पढ़ाऊंगा। और कुछ बच्चे को ऐसा एक क्लिक हुआ होगा कि यार इसमें कहीं एलओडीआर दिख ही नहीं रहा, ठीक है। मैं भी सरप्राइज था जब मैंने देखा था कि एलओडीआर अलग से चैप्टर है ही नहीं, एलओडीआर अलग से एक फुल फ्लेज चैप्टर है ही नहीं, वो भी इन्होंने क्या कर दिया है, स्प्लिट कर दिया है। मतलब एक आपको सब्जेक्ट है ईएसजी, उसमें आप पढ़ोगे गवर्नेंस, ठीक है। तो मेजॉरिटी जो एलओडीआर है वो गवर्नेंस से रिलेटेड है, क्योंकि board, board committees, board meetings, ठीक है, कमिटी मीटिंग्स, ठीक है, बोर्ड से रिलेटेड पूरा जो होता है, फिर पूरा आपके जो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स की चीजें हैं, तो मैक्सिमम चीजें जो एलओडीआर की हैं वो सब गवर्नेंस से ही रिलेटेड है। तो वो सारे के सारे एलओडीआर के प्रोविजंस आपको गवर्नेंस सब्जेक्ट में है, आए ख्याल में। और यहां जितनी चीजें हैं, जो जो चीजों से कनेक्टेड कुछ एलओडीआर के प्रोविजंस हैं, बस उतने ही हैं, मतलब न के बराबर है। इस सब्जेक्ट में अब एलओडीआर न के बराबर है, मैक्सिमम जो है वो एलओडीआर मतलब गवर्नेंस चैप्टर में, सब्जेक्ट में इन्होंने डाल दिया है। क्लियर है? तो अलग से एलओडीआर चैप्टर आपको यहां पे नहीं दिखेगा। क्लियर है? और डॉक्यूमेंटेशन भी अलग से चैप्टर नहीं है, वो भी उन्होंने स्प्लिट करके अलग अलग जगह जहां जहां रेफरेंस आता है वहां वहां उन्होंने डाल दिया है। एक और चीज है कि जगह जगह पे कंपनीज एक्ट के भी प्रोविजंस हैं, ठीक है, और उस पर भी क्वेश्चन आते हैं, तो आपको कंपनीज एक्ट का भी पर्सपेक्टिव पढ़ना है। जो भी सिक्योरिटीज आप पढ़ रहे हो, जैसे बोनस इशू पढ़ोगे, स्वेट इक्विटी पढ़ोगे, डिफरेंशियल राइट्स पढ़ोगे, तो जगह जगह पे कंपनीज एक्ट के भी प्रोविजन है और काफी जगह पे कंपनीज एक्ट के प्रोविजंस अलग भी हैं as compare to SEBI guidelines. तो वो भी आपको पता होना चाहिए कि ये टॉपिक में अनलिस्टेड कंपनी जो है कंपनीज एक्ट उसके बारे में क्या कहता है, फिर अगर आप लिस्टेड हो तो सेबी गाइडलाइंस आपसे क्या कहती है। तो काफी जगह पे हल्का हल्का डेविएशन भी है, तो वो भी आपको अप्रिशिएट करना है, वो भी आपको समझना है कि कहां कहां सेम है, कहां कहां अलग है और कैसे फिर कॉम्प्लायंस होगा अलग अलग टाइप की कंपनीज के लिए, ठीक है। तो वो भी आएगा, कंपनीज एक्ट के भी बहुत ज्यादा रेफरेंसेस आएंगे और उस पर भी क्वेश्चन आ सकते हैं। क्लियर है? तो ये सब्जेक्ट ब्लेंड है कंपनीज एक्ट का और सेबी रेगुलेशंस का, ठीक है। अब इसका पेपर पैटर्न देखते हैं कि ये 60 मार्क्स के लिए क्या पूछने वाले हैं, ठीक है। इसमें एक आता है प्रैक्टिकल क्वेश्चन कहूंगा मैं, या केस स्टडी कह सकते हो आप। केस स्टडी इसमें ज़्यादा नहीं आती, ठीक है। नंबर वन, जितना एग्जीक्यूटिव में केस स्टडीज आती हैं उतनी केस स्टडीज इसमें नहीं आती हैं, तो कहीं ना कहीं आपको पढ़ने का तरीका भी अलग रखना पड़ेगा, पेपर पैटर्न के हिसाब से आपको पढ़ना पड़ेगा। यहाँ ऐसे छोटे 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 सिचुएशन पे क्वेश्चन नहीं आते, ठीक है। जैसे एग्जीक्यूटिव में काफ़ी छोटी छोटी बारीक बारीक चीज़ों पे भी मल्टीपल ड्रॉप डाउन करके क्वेश्चंस डाल के वो काफ़ी माइन्यूट चीज़ें भी पूछ लेते हैं, पर यहाँ ऐसा नहीं है, ठीक है। यहाँ एक आएगा प्रैक्टिकल क्वेश्चन, जैसे ये है, ये लॉ बेस्ड है, ठीक है, लॉ को आपको अप्लाई करना है, ठीक है, और 15 मार्क्स का है, 5 मार्क्स ईच, लेकिन लॉ बेस्ड ही है और थोड़े बहुत नंबर्स आ जाते हैं, बस है केस स्टडी टाइप ही। फिर एक इसको मैं कहता हूं न्यूमेरिकल्स, जो अलग ही हैं, जो लॉ नहीं होता है, अलग ही फॉर्मूला या कंसेप्ट बेस्ड होता है, तो इनको मैं कहता हूं न्यूमेरिकल्स। तो न्यूमेरिकल्स भी आते हैं इसमें, देखो 5 मार्क का न्यूमेरिकल है, एक और आता है देखो ये दिया हुआ है 5 मार्क का, ये भी न्यूमेरिकल है। तो ये भी हम सारे न्यूमेरिकल सारे टाइप्स के जो भी CS PROFESSIONAL में यही सब्जेक्ट जो ओल्ड सिलेबस में था उसके भी सारे क्वेश्चन मैं कवर करा दूंगा आपको, और कुछ एग्जीक्यूटिव के भी रेलेवेंट होंगे तो वो भी कवर करवा दूंगा, तो आप बिल्कुल टेंशन मत लो, ठीक है। न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी अलग से कवर होंगे, केस स्टडी बाइज बेस्ड जो ये प्रैक्टिकल क्वेश्चन होते हैं वो भी मैं आपको सारे कवर करवाऊंगा, और अलग से जो केस स्टडी टाइप आते हैं ना वो इसमें आपको ज्यादा दिखेंगे नहीं। देखो ये एक प्लेन क्वेश्चन है, दिखने में बड़ा दिख रहा है पर ये चेकलिस्ट पूछी है कुछ, मतलब नॉर्मल क्वेश्चन है। फिर ये भी आई थिंक न्यूमेरिकल है, 3 न्यूमेरिकल इसमें दिख रहे हैं मेरे को, ठीक है, 15 मार्क के तो न्यूमेरिकल हो गए 60 में से। फिर देखो ये नॉर्मल क्वेश्चन है, ठीक है, कि बताओ मिनिमम कॉर्पस कितना होता है स्पेशल सिचुएशन फंड का, मिनिमम इन्वेस्टमेंट कितना है, ठीक है, ये सब है, डायरेक्ट क्वेश्चन है। फिर आरईआईटी का भी देखो डायरेक्ट क्वेश्चन है, सब डायरेक्ट डायरेक्ट क्वेश्चन है, कोई भी केस स्टडी पैटर्न वाले क्वेश्चन आपको नहीं दिखेंगे, एक आध गलती से बस हो सकता है आ जाए, पर पूरा भर भर के पेपर केस स्टडी बेस्ड यहाँ पे नहीं आता। तो चिल मारो, डायरेक्ट क्वेश्चंस आने वाले हैं, ठीक है, थोड़ा सा इजी रखो इसको, कि काफ़ी बच्चे ना बहुत ज़्यादा टेंशन ले लेते हैं, इतना टेंशन वाला सब्जेक्ट ये है नहीं, ठीक है, बहुत ही सिंपल है, बहुत ही डायरेक्ट क्वेश्चंस हैं और बहुत ही ईजी है मेरे हिसाब से। ये कॉर्पोरेट फाइनेंस आपको काफ़ी ईजी जाएगा क्योंकि सब डायरेक्ट डायरेक्ट क्वेश्चंस हैं, न्यूमेरिकल्स भी ऑलमोस्ट सब टाइप के हम कवर करने ही वाले हैं, तो सिमिलर क्वेश्चन ही आपको दिखेंगे, तो बहुत ज़्यादा सरप्राइज नहीं आप होंगे। सरप्राइज सिर्फ मेरे हिसाब से आप एसएम में हो सकते हो, अगर पहला पहला क्वेश्चन इसी टाइप का 20 मार्क का केस स्टडी आ गया तो वो काफ़ी सरप्राइजिंग होने वाला है, ठीक है। कॉर्पोरेट फाइनेंस में मुझे नहीं लगता कुछ खास सरप्राइजिंग होगा, ठीक है, तो ईजी है कॉर्पोरेट फाइनेंस, ईजी है, बस थोड़ा वास्ट है, मल्टीपल बहुत सारे प्रोविजंस हैं, बहुत ज़्यादा कनेक्शंस हैं और कंफ्यूज होने का बहुत ज़्यादा स्कोप है क्योंकि लिमिट्स, सिचुएशन, सिनेरियोस बहुत ज़्यादा आते हैं, तो बस को कैसे बांध के रखना है, कैसे लिमिट्स को अच्छे से समराइज करके रखना है, उसको मल्टीपल टाइम्स रिवाइज करना है, ये आपका चैलेंज रहेगा, ठीक है।
चलो, तो ये था आपका सब्जेक्ट इंट्रो, ठीक है। और पेपर पैटर्न इसलिए मैंने बता दिया है ताकि पढ़ते वक्त आपको सब क्लियर हो कि आपको प्रिपेयर किसके लिए करना है, ठीक है। और ये पूरे सब्जेक्ट में देखो यही चैलेंज है कि आपको कैसे बैलेंस करना है, प्रैक्टिकल और थ्योरी को कैसे आप बैलेंस करोगे, थ्योरेटिकल और रियल लाइफ को कैसे आप बैलेंस करोगे। कि कुछ बच्चे ना बहुत ज़्यादा रियलिस्टिक रहते हैं, वो भूल जाते हैं कि हमको पेपर भी पास करना है, सिर्फ नॉलेज के लिए भी नहीं पढ़ सकते हैं और सिर्फ पेपर के लिए भी नहीं पढ़ सकते हैं, ठीक है। आपको एक राइट बैलेंस देखना है कि जहाँ जहाँ कोई रियल लाइफ से कनेक्टेड चीज़ है, वो चीज़ हो रही है, तो वो आपको चीज़ें पता होनी चाहिए, थोड़ा बहुत उसका नॉलेज भी रहना बहुत ज़रूरी है। पर हर चीज़ में प्रैक्टिकल ढूंढते हैं लोग, सर ये इसका रियल लाइफ का क्या है, ऐसे थोड़ी होता है। हर चीज़ जो आपकी किताब में है वो रियल लाइफ में भी हो, ऐसा ज़रूरी नहीं है। कुछ समझ में आ रहा है क्या? तो मुझे बहुत एक्सट्रीम बच्चे मिलते हैं, तो बैलेंस रखो, ठीक है। जहाँ जहाँ रेलेवेंट है, जो जो चीज़ें हो रही हैं, बोनस इश्यूज हो रहे हैं, स्वेट इक्विटी शेयर इशू हो रहे हैं, डिफरेंशियल राइट्स इशू हो रहे हैं, जो जो चीज़ें हो रही हैं, आर ई आई टी हैं, लिस्टेड हैं, फंड रेज कर रही हैं, तो वो सब बता सकता हूँ ना मैं, दिखा सकता हूँ कि देखो ये ये आर टी है, इन्होंने ये पैसे रेज किए हुए हैं, ये ये इशूज़ हुए हैं, फिर उनकी ये प्राइसिंग चल रही है। तो मैं जहाँ जहाँ रियल लाइफ का बता पाया मैं डेफिनेटली बताऊंगा, आप उसका टेंशन मत लो। पर ज़बरदस्ती कोई चीज़ है ही नहीं रियल लाइफ में अभी नहीं है, जैसे सोशल स्टॉक एक्सचेंज है, यार अभी तक स्टार्ट ही नहीं हुआ है वो, मैं क्या बताऊं आपको, स्टार्ट तो होने दो, कुछ लोगों को फंड रेज तो करने दो, कुछ फंड्स को कुछ करने तो दो, तो समझ रहे हो, तो मुझे सब पता है, तो आप टेंशन मत लो, ठीक है। चलो ठीक है, तो ये हमारा अप्रोच रहने वाला है एंड I hope आप इंटरेस्ट लेके अच्छे से पढ़ोगे, ठीक है, बैलेंस करोगे हर चीज़ को, पढ़ाई के हिसाब से भी, एग्जाम के हिसाब से भी, रियल लाइफ के हिसाब से भी, ठीक है। तो मैं स्टार्ट करने वाला हूं पहले इंट्रोडक्शन, ठीक है, मतलब कॉर्पोरेट फाइनेंस से मैं स्टार्ट करने वाला हूं और ग्रेजुअली फिर मैं strategic management side by side add कर दूंगा, ठीक है। तो अभी हम स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट पार्ट से, हम क्या स्टार्ट करने वाले हैं मैं आपको बता देता हूं, ठीक है। हम पहले स्टार्ट करेंगे सोर्सेस, ठीक है, क्योंकि ये बैलेंस टॉपिक है, कुछ कुछ चीज़ें आपको आती हैं, कुछ कुछ चीज़ें आप नहीं पढ़ोगे, तो एक प्रॉपर मिक्स रहेगा, बहुत ज़्यादा टेंशन भी नहीं आएगा, बहुत ज़्यादा ईजी भी नहीं लगेगा, ठीक है। अच्छे खासे टफ टॉपिक्स भी उसके अंदर है। तो हम स्टार्ट करेंगे सोर्सेस से, फिर मैं नंबर टू पे लूँगा इंटरमीडियरीज, ठीक है, नंबर टू पे लूँगा मैं इंटरमीडियरीज, और फिर मैं स्टार्ट करूंगा आईसीडीआर, ठीक है। आईसीडीआर सबसे पहले पढ़ना जरूरी है क्योंकि वो जो पैटर्न है फंड रेजिंग का, बहुत सारे कंसेप्ट ऐसे होते हैं जो हर जगह फिर उसके रेफरेंसेस आते हैं। जैसे मैं अगर आरईआईटी पढ़ाऊं, अब आरईआईटी में काफ़ी आईसीडीआर के रेफरेंसेस आते हैं। अब अगर आपका आईसीडीआर पढ़ा हुआ नहीं है तो आपको आरईआईटी भी अच्छे से समझ में नहीं आएगा, बहुत डेट के भी चैप्टर समझ में नहीं आएंगे। तो फिर हम स्टार्ट करेंगे पूरा आईसीडीआर एंड उसके अंदर जो भी डॉक्यूमेंटेशन है, ठीक है। और फिर एक बार आईसीडीआर हो गया फिर सीक्वेंस का फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि आईसीडीआर के बाद आप कुछ भी पढ़ सकते हो, क्योंकि हर जगह फंड रेजिंग ही हो रहा है। डेट में भी फंड रेजिंग हो रहा है, फॉरेन फंडिंग में भी फंड रेजिंग ही हो रहा है, काफी जगह सब फंड रेजिंग ही है, क्योंकि आपका सब्जेक्ट ही क्या है, कॉर्पोरेट फाइनेंस। आप फाइनेंस ही ले रहे हो ना, पैसे रेज कर रहे हो, तो वही है हर जगह। तो आईसीडीआर का बेस होना बहुत ज्यादा जरूरी है। क्लियर है? तो पहला हम पढ़ेंगे सोर्सेस, सेकंड पढ़ेंगे रोल, फिर थर्ड पढ़ेंगे आईसीडीआर, और उसके बाद आप मैं मेरे हिसाब से पढ़ाऊंगा, ठीक है। फिर आपको मतलब हर चीज समझ में आ जाएगी, फिर सीक्वेंस का इतना रेलेवेंस नहीं रहेगा, ठीक है। चलो तो नेक्स्ट पार्ट से हम स्टार्ट करेंगे सोर्सेस ऑफ कॉर्पोरेट फंडिंग, ठीक है। सोर्सेस ऑफ कॉर्पोरेट फंडिंग हम स्टार्ट करेंगे। Thank you so much.